मैनपूरी में माया के प्रचार करने को लेकर असहज है मुलायम मैनपूरी में माया की रेली प्लैन से क्यू नराज है मुलायम सिंग्यादव अगामी लोग सवच चनाव में बीज़पी से दो दो हाथ करने के लिए SP-BSP ने गड़ बंदन करने के बाद सीटों का एलान भी कर दिया इतना ही नहीं प्रदेश के मतदातों को संदेश नेने के लिए अखलेश यादव और मायावती ने प्रदेश भर में एक साथ रैली करने का भी एलान किया है खबरों की माने तो मायवती S.P. संग्रक्षक मुलायम सिंग्यादव की सीट पर भी प्रचार करेंगी लेकिन माया की इस रैली प्रेंस दी मुलायम नराज बताय जा रही है मिली जानकारी के मताबिक मुलायम सिंग्यादव इस बास से नाखुश है कि उनके गड़ में कभी उनकी धुर राजनीतिक विरोधी रही मायवती की रैली होने जा रही है मुलायम के करीबी सुत्रों के माने तो यूपी के सियासत में ये नेताजी के कद को कम करने की कोशिश है खबर है कि मुलायम सिंग का कद काशी राम के बराबर है ना कि मायवती के बराबर वही नेता जी के समर्थकों के माने तो इससे ये संदेश जाएगा कि अपने गड़ में भी मुलायम सिंग को जीतने के लिए मायवती के सहरी की जरूरत पड़ रही है चूकि मायवती इस मंच पर इस बार बड़े कद के साथ ही ज्यादा सीटों के साथ भी होंगी। कैसे मायावती गेस्ट हाउस कांड की कड़वी यादों को भुला कर मुलायम के लिए वोट मांगती हैं। क्योंकि गेस्ट हाउस कांड के बाद माया और मुलायम के भी जबरदस्त राशनीतिक अदावत रही है। आपको पता दे कि 19 सप्रेल को मायावती मैनपूरी में अखलेश यादव के साथ एक साजा रैली को संभोधित करेंगी। ये सीट मुलायम सिंग की राशनीतिक कर्म स्थली रही है। साथ 2014 के लोगचबा चुनाव में मुलायम, आजमगर्ड और मैनपूरी से चुनाव जीते थे। बाद में मुलायम ने मैनपूरी सीट खाली कर दी थी और यहां से उनके पोते तेश प्रताप SP के टिकेट पर सांसत बने। एक बार फिर से पार्टी ने उन्हें मैनपूरी से प्रतैश्य बनाया है। जाहिर है सियासत में जो मायवती अब तक मुलायम की सबसे बड़ी दुश्मन रही है वो ही उनके साथ मंच साजह करती नजर आएंगी। ऐसे में मुलायम का असेहज होना लाज़मी है। इंडिया न्यूज वाइरल की रिपोर्ट